हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल cricket pod में। तो इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे Uefa Champions League का मैच कवर करेंगे और ये मैच खेला जाएगा आरबी Leipzig और मैनचेस्टर सिटी के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को आज के मैच में लेकर चलना है और उन ग्यारह में से किसको कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन देना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दी जाएंगी, आप वीडियो को ध्यान से देखना। और हाँ दोस्त, आज के मैच में है ऐसे प्लेयर जिनका सिलेक्शन काफ़ी लेस है और रिकॉर्ड वाइज वो प्लेयर काफ़ी शानदार है। अब उन प्लेयर्स को किस रणनीति के अनुसार हमें अपनी ग्रैंड लीग की और स्मॉल लीग की टीम में लेकर चलना, वो सारी रणनीति मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, आप वीडियो को ध्यान से देखना। उससे पहले हम इन दोनों टीम का हेड टू हेड मैच पर नजर डालेंगे और वहां से ये पता करेंगे कि जब ये दोनों टीम आपस में खेलती है तो किस टीम के पास मैच को विन करने का चांसेस हाई रहते हैं। तो चलिए पहले हम इसी टॉपिक को क्लियर कर लेते हैं। और हाँ दोस्त, इस मैच की जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है इसी वीडियो का टॉप के कमेंट में है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। और साथ ही में आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। जो इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी ना, आप चाहे तो इस मैच की वीडियो पूरे यूट्यूब में सर्च कर दो, इतनी इन्फॉर्मेशन आपको कोई नहीं देगा। तो साथ ही में आप चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं आपके लिए फुटबॉल की ही हर मैच की वीडियो को यहाँ पर क्रिएट करता हूँ। और बेल आइकन को ऑन जरूर करना ताकि आपके पास नेक्स्ट मैच की वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिल जाए। और इस मैच की छः ग्रैंड लीग की जो टीम रहेंगी आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दी जाएंगी। ओके, तो जुड़ जरूर जाना। तो चलिए अब हम बात करते हैं सीधे मुद्दे की और अपने टॉपिक पर चलते हैं। तो दोस्त, इन दोनों टीम के बीच में लास्ट चार हेड टू हेड मैच खेले गए हैं और चार मैच से Leipzig ने इस टीम के सामने सिर्फ एक ही मैच में जीत हासिल की है, बल्कि एक मैच ड्रॉ भी खेला और दो मैच में लॉस का सामना भी किया। अटैक वाइज 1.5 गोल पर मैच स्कोर के, डिफेंस वाइज 3.8 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहना का मतलब जब भी आरबी Leipzig मैनचेस्टर सिटी के सामने मैच खेलती है, अधिकतर मैच या तो ड्रॉ खेलती है या मैच को लॉस करती है, लेकिन मैच को जल्दी से विन नहीं कर पाती। अटैकिंग वाइज जरूर इस टीम के सामने गोल स्कोर कर देती है, लेकिन डिफेंस वाइज गोल कंसीड करने का ज़्यादा एवरेज रखती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच दोनों टीम के बीच में खेला गया, वो मैच मैनचेस्टर सिटी ने इसी साल में इस टीम के सामने सेवन जीरो से विन कर लिया था। सात गोल स्कोर के डिफेंस से एक भी गोल कंसीड नहीं किया। तो आप अंदाजा लगा सकते हो पिछला हेड टू हेड मैच इन दोनों टीम के बीच में कैसा हुआ है और उस मैच में सिटी का क्या रोल था, मतलब काफ़ी भयंकर रोल था अटैक वाइज भी और डिफेंस से तो गोल कंसीड ही नहीं किया। बल्कि उससे पिछले मुकाबले दोनों टीम ने अटैकिंग मैच को ड्रॉ किया, दोनों टीम ने उस मैच में एक एक गोल स्कोर किया, डिफेंस वाइज एक एक गोल कंसीड किया। और उससे पिछले मुकाबला भले ही Leipzig ने मैच को जीत लिया हो, लेकिन उस मैच में भी मैनचेस्टर सिटी ने एक गोल स्कोर किया था। तो यहाँ से पता चलता है कि मैनचेस्टर सिटी इस टीम के सामने अटैकिंग वाइज काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करती है। और उससे पिछले मुकाबला मैनचेस्टर सिटी इस टीम के सामने सिक्स थ्री से मैच को विन किए, छः गोल स्कोर के, डिफेंस वाइज तीन गोल कंसीड भी किए। तो कहना का मतलब जब भी दोनों टीमें आपस में खेलती है एक हाई स्कोरिंग मैच देखने की उम्मीद रहती है, क्योंकि जब भी दोनों टीमें खेलती हैं तो काफ़ी ज़्यादा गोल आने का चांसेस रहते हैं। मतलब अटैकर को आज की टीम में लेने का काफ़ी ज़्यादा फायदा रहेगा। ओके, तो दोस्त हमें हेड टू हेड के अनुसार यही चीज़ देखने को मिलती है। लेकिन हम बात करेंगे इन दोनों टीम का जो रिसेंट फॉर्म है उसके अनुसार ये पता करेंगे कि दोनों टीम का अटैकिंग परफॉर्मेंस कैसा है और डिफेंस को डिफेंस है कौन सी टीम रिसेंटली मजबूत है। तो चलिए सबसे पहले हम आरबी Leipzig के रिसेंट फॉर्म को देख लेते हैं। तो दोस्त आरबी Leipzig रिसेंट के छः गेम खेल चुकी है और छः गेम में से इस टीम ने पाँच गेम विन करे हैं, एक गेम ड्रॉ भी खेला है और अभी तक लॉस नहीं किया। पिछले छः में से इस टीम ने अटैकिंग वाइज 2.5 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 0.8 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो फिलहाल के टाइम पर इस टीम ने जर्मनी बुंदेसलीगा में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया है। अटैक वाइज भी अच्छा खेले, डिफेंस वाइज भी गोल कंसीड नहीं किए हैं, बल्कि जो पिछला मैच खेला है वो बायर्न म्यूनिख के सामने खेली थी। ये टीम उस मैच को अटैकिंग ड्रॉ खेली। इस टीम ने दो गोल स्कोर किए, डिफेंस वाइज दो गोल कंसीड भी किए और बायर्न म्यूनिख भी कोई हल्की टीम नहीं है, one of the best team है in the world, attack wise भी और डिफेंस वाइज भी। उससे पिछले मुकाबला ये टीम थ्री टू से मैच को जीती है और उससे पिछले मुकाबला बोरुसिया के सामने टीम वन जीरो से विन की है और यंग बॉयज जो कि Uefa Champions League में खेली थी उसके सामने भी थ्री वन से मैच को जीता है और ऑक्सबर्ग के सामने थ्री जीरो से, यूनियन बर्लिन के सामने थ्री जीरो से। तो कहना का मतलब इस टीम का जो अटैकिंग परफॉर्मेंस है वो काफ़ी शानदार है। हर मैच में ये टीम गोल निकाल लेती है, चाहे एक गोल करे चाहे तीन गोल करे, लेकिन गोल जरूर करती है। लेकिन डिफेंस से भी ये टीम हर मैच में गोल कंसीड करती है, वो चाहे हल्की टीम के सामने मैच हो चाहे अपने लेवल की टीम के सामने मैच हो। आज तो इन द वर्ल्ड जो टॉप बेस्ट टीम है सिटी के सामने मैच है, तो उसके सामने तो ऑब्वियसली टीम गोल कंसीड करती नजर आएगी ही आएगी। ओके दोस्त, तो अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है मैनचेस्टर सिटी, उस टीम का रिसेंट फॉर्म क्या है, अटैकिंग परफॉर्मेंस कैसा है और डिफेंस वाइज कैसा है। तो चलिए हम सिटी के फॉर्म को भी देख लेते हैं। तो मैनचेस्टर सिटी पिछले छः मैच में से चार मैच जीते हैं, दो मैच हारे हैं, अटैक टू थ्री है, डिफेंस वन है। तो पिछले चार में से चार जीते हैं तो मतलब अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन दो हारे हैं, थोड़ा सा नेगेटिव परफॉर्मेंस आया। अटैक फिर फिलहाल टाइम पर बेहतर है, डिफेंस अच्छा है। अब हम बात करें जो पिछला मैच खेला है वोल्वेस के सामने टीम भले ही मैच को हार गई हो, लेकिन उस मैच में इस टीम ने एक गोल स्कोर किया था और उससे पिछले मुकाबला न्यू कास्टल के सामने वन जीरो से मैच को हारी है। तो पिछले दो मैच में इस टीम ने लॉस का सामना किया, थोड़ी सी टीम अनकॉन्फिडेंस रहेगी, लेकिन यूएफए लीग में ये हमेशा कॉन्फिडेंस साथ खेलती है। उससे पिछले मुकाबले ये नॉटिंघम के सामने टू जीरो से विन किए और यहाँ से Uefa Champions League में थ्री वन से मैच को विन किए, वेस्ट हैम के सामने थ्री वन से विन किए, फुलहम के सामने फाइव वन से विन किए। तो कहना का मतलब इस टीम का जो ऑन एन एवरेज गोल करने का आता है वो तीन गोल पर मैच स्कोर करती है और डिफेंस वाइज ये टीम भी कहने के एक गोल पर मैच कंसीड भी कर देती है। तो दोस्त हमें मैनचेस्टर सिटी का इस तरह का रिसेंट फॉर्म देखने को मिलता है। तो दोस्त अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब इस मैच में कितने गोल होने चाहिए और इस मैच को कौन सी टीम जीतनी चाहिए। तो चलिए हम इस मैच को पहले प्रेडिक्ट कर लेते हैं। तो दोस्त इस मैच का स्कोर लाइन निकालने से पहले मैं आपको इन तीनों फॉर्मेट को समझाऊंगा और इन तीनों फॉर्मेट में हम दोनों टीम को कंपेयर करेंगे। जो टीम कंपेरिजन में आगे निकल कर आएगी वही टीम आज की टीम आज के मैच की फेवरेट टीम रहेगी। पहले हम बात करेंगे दोनों टीम की पॉइंट टेबल के बारे में, जो अपने अपने लीग में इन दोनों टीम की पॉइंट टेबल है उसके बारे में। ओके, फिर हम बात करेंगे दोनों टीम का हेड टू हेड मैच के बारे में, फिर हम बात करेंगे दोनों टीम के रिसेंट फॉर्म के बारे में। तो तीनों फॉर्मेट में दोनों टीम को कंपेयर करेंगे। बात करें पॉइंट टेबल की तो दोस्त आरबी Leipzig अभी तक बुंदेसलीगा में टॉप पर बनी हुई है, क्योंकि इस टीम ने रिसेंटली जो गेम खेले हैं वो काफ़ी शानदार खेले हैं, हर मैच में गोल स्कोर किया, डिफेंस वाइज गोल कंसीड नहीं किया। और वैसे Leipzig भी अच्छी टीम है, लेकिन Manchester City in the world फिलहाल के टाइम पर एक बेटर टीम है, सबसे बड़ी टीम है फिलहाल के टाइम पर हर फॉर्मेट में, चाहे Uefa Champions League का मैच हो, चाहे कप का मैचेस हो, चाहे लीग का मैचेस हो, लेकिन रिजल्ट इसके फेवर में ही जाते हैं। तो यहाँ पर आपको सिटी की टीम काफ़ी मजबूत देखने मिलेगी। हेड टू हेड के अनुसार देखा कि Leipzig ने इस टीम के सामने या तो मैच को ड्रॉ खेला है या मैच को लॉस किया, लेकिन मैच को विन नहीं किया है और मैच अधिकतर विन करे हैं मैनचेस्टर सिटी ने। तो यहाँ पर भी सिटी मजबूत है। दोनों टीम का हम रिसेंट फॉर्म देखें तो रिसेंटली Leipzig ने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया है, हर मैच में गोल स्कोर किया, लेकिन डिफेंस इस टीम का भी है वीक, हर मैच में गोल कंसीड भी कर चुकी है। और हमने देखा कि मैनचेस्टर सिटी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करे हैं, इसने पिछला दो मैच भले ही हारे हों, लेकिन उससे पिछले मैचेस में इस टीम ने गोल भी करे हैं और डिफेंस से एक गोल पर मैच कंसीड भी किया है, लेकिन मैच को जीत लेती है। तो मैं अगर तीनों फॉर्मेट को देखूं तो सिटी की टीम काफ़ी बेटर टीम देखने को मिलती है। तो इसलिए मैं आज के मैच में सिटी को एक स्लाइट फेवरेट टीम मानता हूँ, मान के चलता हूँ, क्लियर कट नहीं, क्योंकि क्लियर कट इसलिए नहीं क्योंकि ये मैच Leipzig के होम में और Leipzig अपना होम में जल्दी से मैच को हारती नहीं है। तो इसलिए इस मैच का जो स्कोर लाइन रखा है मैंने, एक गोल Leipzig को मान के चला हूं और दो गोल कहीं ना कहीं सिटी कर देगी, क्योंकि बड़े फॉर्मेट की बड़ी टीम है, तो ये इस मैच में ऐसे जा सकती है, मतलब इस मैच का स्कोर लाइन वन टू हो सकता है। अब वन टू के प्रेडिक्शन के अनुसार हमें इस मैच में अपनी फैंटेसी की टीम को क्रिएट करना है। अब किस प्लेयर को टीम में लेकर चलना है, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन देना, ये सारी जानकारी अब आपको दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर के स्टेट्स के अनुसार दी जाएंगी। अब तक जो इन्फॉर्मेशन दी है ना आपको, वो टीम के बारे में दी कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और इस मैच में एग्जैक्टली कितने गोल होंगे, यही यही जानकारी दी। लेकिन अब मैं आपको दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर के अनुसार आपको जानकारी दूंगा। तो चलिए सबसे पहले हम आरबी Leipzig की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर स्टैट्स को देख लेते हैं। तो दोस्त आरबी Leipzig की पॉसिबल लाइनअप आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगी। ये टीम फोर टू मतलब फोर फोर टू के फॉर्मेशन से प्लेइंग इलेवन में खेलेगी और यहाँ पर हर एक प्लेयर का यहाँ पर मैंने स्टेट्स मेंशन किए कि कौन सा प्लेयर है जो टीम के लिए हर मैच में स्टार्ट करता है और ऑलमोस्ट हर मैच में नब्बे मिनट खेलता है, कितना गोल करें, कितना असिस्ट करें, तो ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर लिखी हुई है। लेकिन इससे इसे समझाने से पहले मैं आपको लाइनअप समझा देता हूँ। पहले हम बात करें गोलकीपर। गोलकीपर आज के मैच हम मैनचेस्टर सिटी का नहीं लेंगे, बल्कि हमें लेकर चलना है Leipzig का, जो कि एक होम टीम है और अपने होम में ये टीम चाहेगी कि अपने डिफेंस से अच्छा परफॉर्मेंस करें। फिर हम बात करें डिफेंस सेक्शन से, तो यहाँ से हैंडरिच है जो कि डिफेंसिव वर्क कर लेता है। दोनों जो आपको लेफ्ट और राइट फुल बैक देखने मिलेंगे, इन दोनों में से आपके पास एटलीस्ट एक प्लेयर तो होना ही चाहिए। वो मैं अपनी टीम में राउंड को सजेस्ट करूंगा, क्योंकि डेविड राउंड एक बेटर ऑप्शन है जो कि बड़ा मैच में गोल तो कर देता लेकिन असिस्ट का चांसेस बहुत ज़्यादा बनाए रखता, क्रॉसेस से बिना गोल के पॉइंट पे अच्छा खासा निकाल लेता है। और यहाँ सीमा खान है, हेडर वाइज मजबूत है, कभी कभी करता, पिछला मैच में इसने हेडर से गोल किया था। और यहाँ से लुकेबा भी सेंटर बैक है, तो इनको ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि इस मैच को Leipzig वन साइडेड विन करेगी तब ये दोनों प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, वरना कोई चांस नहीं। तो इसलिए मैं इन सबको किया हूँ ड्रॉप। ओके, अब हम बात करें इस टीम की तरफ से जो एज ए विंग के तौर पर देखने मिलेगा जेवियर सिमोन्स है, जो कि काफ़ी बेहतरीन प्लेयर्स है। इससे पिछले सीजन जिस टीम के लिए खेला था उसके लिए टॉप फाइव गोल टेकर रह चुका है। और एमिल फोर्सबर्ग इस टीम की तरफ से टॉप पेनल्टी टेकर है, तो इनको हम इसलिए लेकर चलेंगे। यहाँ से कैंपबेल और यहाँ से एक्स, जो ये दोनों प्लेयर से दोनों सेंट्रल भूमिका निभाएंगे बिना गोल के, जो आज के मैच में कम से कम 20 प्लस पॉइंट दे जाएंगे। अगर आपको लगता है कोई अटैकर फ्लॉप होगा तब इनको ट्राई कर सकते हो, वरना मैं इनको नहीं लूँगा, बल्कि ग्रैंड लीग में इनको टीम में ले सकता हूँ। अगर मुझे लगेगा कि सिटी वन जीरो या टू जीरो से इस मैच को जीतेगी तब उस कंडीशन में ये पॉइंट ज़्यादा दे जाएंगे। यूसुफ पॉलसेन है इस टीम की तरफ से एज ए फॉरवर्ड खेलेगा और लेविस ओपेंडा ये भी फॉरवर्ड खेलेगा, और दोनों के पास चांसेस बहुत ज़्यादा हैं गोल आने के। लेकिन मैं ओपेंडा को जरूर सजेस्ट करूंगा, काफ़ी कम उम्र में काफ़ी ज़्यादा इसने परफॉर्मेंस करके दिखाया। पिछले सीजन भी टॉप फाइव गोल टेकर था, इस सीजन में इसने काफ़ी अच्छा कमाल का परफॉर्मेंस किया है, तो इनको मैं लेकर चलूँगा। दोस्त यही लाइनअप रही तो इस लाइनअप के अनुसार कम से कम हमें अपनी टीम में पाँच या चार प्लेयर तो चाहिए चाहिए। पहला गोलकीपर, सेकंड में इस टीम का फुल बैक और थर्ड में इसे एमिल को रखना है, उस कंडीशन में ओपेंडा रखना है। ये चार तो हो चुके हैं। पांचवीं प्लेयर आपके या तो सिमोन्स रहेगा या यूसुफ पॉल्सन रहेगा, इन दोनों में आपको एक को पिक करना है, जो कि आप ट्राई मतलब सिटी के सामने अगर लगता है कि सिमंस का गोल आएगा सिमंस लो, पॉल्सन का आएगा तो पॉल्सन लो। मैं अभी के लिए सिमंस को लेकर गया हूँ, ओके। बाकी हर एक प्लेयर का स्टेट्स यहाँ पर आपको मैंने मेंशन किया, जैसे कि एग्जाम्पल की मैं बता देता हूँ। लोइस ओपेंडा इस टीम के लिए छः मैच खेल चुका, छः के छः मैच में स्टार्ट किया, जब भी खेला हर मैच में कम से कम अस्सी या नब्बे मिनट खेला, चार गोल और दो असिस्ट निकाल चुका है। तो इसी तरह आप हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स को रीड आउट कर सकते हो, बाकी का आपके सामने रिकॉर्ड है। तो दोस्त अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है मैनचेस्टर सिटी, उसकी पॉसिबल लाइनअप क्या है और प्लेयर का स्टेट्स क्या है, तो चलिए देखते हैं। तो गाइस मैनचेस्टर सिटी की पॉसिबल लाइनअप आपको इस प्रकार देखने मिलेगी। ये टीम फोर टू थ्री वन के फॉर्मेशन से प्लेइंग इलेवन में खेलेगी और इस टीम का जो कोच है ना पेप गार्डियोला, पेप गार्डियोला जो कि बहुत ही अटैक माइंड और डिफेंस माइंड का बंदा है, ओके। अब हम बात करें गोल कीपिंग सेक्शन, तो यहाँ से एडरसन है इस टीम का गोलकीपर, तो इनको नहीं लेंगे। बाकी हम बात करें डिफेंस सेक्शन से, तो यहाँ से वालकर के बारे में मैं हमेशा से बोलता हूँ, जब भी सिटी का मैच मैंने कवर किया है, वालकर एक बड़ा मैच का बहुत बड़ा प्लेयर है। जब वालकर गोल करता है ना तब सिटी की तरफ से कोई भी अटैकर का गोल नहीं आता, बल्कि यही टीम को मैच को विन कराता है, ओके। तो आपको अगर लगता है कि सिटी वन जीरो से विन करेगी तो एक दो फॉर्मेशन में आप इन्हें कैप्टन जरूर बनाना ग्रैंड लीग में, ओके। मैनुअल अकांजी जो कि मुझे काफ़ी पसंद है, डिफेंसिव वर्क अच्छा कर लेता है, तो मैं अकांजी को लेकर चलूँगा। रूबिन डियास जो कि सेंटर बैक इस टीम के लिए और हेडर में गोल कर सकता है, बड़े मैच है, बड़े मैच में ऐसे प्लेयर्स का गोल आ जाता है और ग्रैंड लीग में अपने कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, ओके। जोसेफ गवार्डियल इस टीम के लिए एक न्यू शाइनिंग है, जब से आया इसने काफ़ी अच्छा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस करके दिखाया। आई थिंक पाँच चार मैच खेला लेकिन गोल असिस्ट नहीं आए, बल्कि अच्छा कर लेता है। ये ये की पासेस अच्छा निकाल लेता और पासेस के पॉइंट अच्छे खासे दे जाता है। दोस्त अगर इस टीम की तरफ से डिफेंस के बारे में बात की जाए तो गवार्डियल और रूबेन डियास और यहाँ से अकांजी, इन तीन को मैं लेकर चला हूँ। बाकी हम बात करें सेंट्रल मिडफील्डर में तो आपको बता दूँ रोड्रिगो हर्नांडीज इस टीम के लिए अभी तक काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर चुका है, बिना गोल के पॉइंट तो बहुत ज़्यादा देता ही है, प्लस असिस्ट का भी चांसेस बने रहते हैं, तो इनको मैं लेकर चलूँगा। यहाँ से नूनेस को ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, ग्रांड लीग में ट्राई कर सकता हूँ। फिल फोडेन ने पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन आज के मैच में मैं नहीं लूँगा क्योंकि नब्बे मिनट कभी कभी नहीं खेलता। जूलियन अल्वारेज जिसका रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़्यादा शानदार है, अर्जेंटीना का प्लेयर है और अर्जेंटीना ना अर्जेंटीना का फाइनल मैच में इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया था। जोरेम डोको है, देखो बड़ा मैच का तो प्लेयर नहीं कर सकता क्योंकि ये एक न्यू साइनिंग है और इसको नब्बे मिनट भी नहीं मिलते, तो इसलिए मैं इनको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। पिछले चार मैच में इस टीम ने, इस प्लेयर ने एक गोल जरूर किया, लेकिन वो भी एक लकी गोल था। अर्लिंग हालांड जो कि इस टीम की तरफ से पेनल्टी भी लेगा और ओपन से भी गोल करने का चांसेस रखता है, हेडर से भी, लॉन्ग शॉट से भी, और बाकी फॉरवर्ड तो ही गोल आने का चांसेस बने रहेंगे। तो दोस्त यही लाइनअप रही, तो लाइनअप के हिसाब से हमें टीम टीम में हालांड को लेना है, अल्वारेज को रखना है, रोड्री को रखना है, जो जोसेफ गवार्डेल को रखना है, रूबेन डियास को रखना है और यहाँ मैनुअल अकांजी रखना है। ये छः प्लेयर तो लेकर चलने ही चलना है। अगर आपको क्लीन शीट लेनी है तो आप यहाँ से वाल ट्राई कर सकते हो, अगर आपको अटैकिंग लेना है तो यहाँ से फिल फोडेन को रख सकते हो, वो आपको ऊपर डिपेंड है। और ग्रांड लीग में जोरेमी डोको को एग्जैक्ट कैप्टन वाइस कैप्टन एक दो टीम में बना सकते हैं। बाकी हर एक प्लेयर का स्टेट्स मैंने आपको यहाँ पर दिखाई दिया है। जैसे एग्जाम्पल अर्लिंग हालांड का रिकॉर्ड दिखा देता हूँ। सात मैच खेले टीम के लिए, सात के सात मैच में खेला है और हर मैच में नब्बे मिनट खेला है और आठ गोल कर चुका है और एक असिस्ट भी निकाल चुका है। तो इसी तरह आप हर एक प्लेयर का स्टेट्स को रीड आउट कर सकते हो कि कौन सा प्लेयर है जो कंटिन्यू इस टीम के लिए अच्छा परफॉर्मेंस करता आया है। ओके, तो दोस्त अब हम बात करते हैं दोनों टीम की तरफ से हमने ऑलमोस्ट ग्यारह प्लेयर्स पिक कर लें। इस टीम की तरफ से हमें सात लेकर चलना है और उस टीम की तरफ से चार लेकर चलना है और चार सात का कॉम्बिनेशन ट्राई किया है और इलेवन प्लेयर को अपनी टीम में जगह दी है। अब इन्हीं इलेवन प्लेयर में से हमें कैप्टन और वाइस कैप्टन रखना है और अपनी फैंटेसी टीम को क्रिएट करना है। तो चलिए पहले हम इस मैच की टीम को ही क्रिएट कर लेते हैं। यूईफा चैंपियंस फुटबॉल लीग की ये अभी के लिए मैंने टीम बनाई है। कैप्टन इसमें कोई शक नहीं कि हलांड एक बेटर ऑप्शन है। कैप्टन यू क्यों बेटर है ये बताऊंगा आपके लिए। हलांड पेनल्टी भी लेता है और हेडर से भी गोल मारता है, लॉन्ग शॉट भी अच्छा, फॉरवर्ड है तो बेटर ऑप्शन तो है, हर मैच में गोल स्कोर कर देता है। जूलियन अल्वारेज अगर ये गोल नहीं करेगा तो आपको इसका तो गोल देखने को मिलेगा ही मिलेगा। और इस टीम के लिए पिछला मैच में इसने काफ़ी इंप्रेसिव परफॉर्मेंस करके दिखाया भी है, मतलब एक गोल निकाला था। तो इनको मैंने वाइस कैप्टन रखा है। आप चाहे तो हल्का सा रिस्क लेना चाहे तो फिल फोडेन को वाइस कैप्टन रख सकते हो या टीम से ड्रॉप भी कर सकते हो अगर आपको लगता है कि ये मैच एक लो स्कोरिंग जाएगा। रोड्रिगो हर्नांडीज को मैंने टीम में लिया है, आप चाहे तो एक लो स्कोरिंग मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हें भी बना सकते हो, बहुत अच्छा पॉइंट देता है। ओपेंडा को रखा है, एमिल फोर्सबर्ग को रखा है, ड्रॉम को रखा है और यहाँ से ब्लासविच इस टीम का गोलकीपर रखा।
बाकी हम इस टीम की तरफ से जो मैनचेस्टर सिटी है उसके तीन डिफेंडर लेके चलें, Josip Gvardiol, Ruben Dias, Manuel Akanji. Okay, तो कुछ भी चेंजेस होंगे तो इस लाइनअप में आप लाइनअप के हिसाब से मैं आपको इस मैच की फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दूंगा। लेकिन याद रहे टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है उसी लिंक से आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। लिंक टॉप के कमेंट, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप वहां से ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, take care and bye. Video पसंद आए तो एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर आगे बढ़ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय।